तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? जैसे कि आज आपने देख लिया होगा, जो आज का हमारा टॉपिक है वो aquarium light के ऊपर है कि हमें aquarium की light कितनी देर तक चलानी चाहिए, गर्मियों में चलानी चाहिए या नहीं चलानी चाहिए, और अगर हम चलाते भी हैं तो हमें कितने वाट की aquarium light use करनी चाहिए। तो सारी चीज़ें मैं आज आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं, तो इसलिए इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो मिल सके सबसे पहले आपके अपने चैनल SA aquarium पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
हेलो दोस्तों, जैसे कि आज हमने बताया कि आज का टॉपिक जो है हमारा वो aquarium light के ऊपर है। तो मैं आपको बताऊंगा aquarium की light कितनी देर तक जलानी चाहिए। देखिए दोस्तों, गर्मियों में aquarium की light आप ना ज़्यादा देर तक जलाएं तो बेहतर होगा, क्योंकि उससे क्या होता है कि वो हीटिंग प्रोवाइड करती है आपके aquarium के अंदर, जिसकी वजह से जो है आपके पानी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो इसीलिए बेहतर ये होगा अगर आपको लाइट जलानी है तो आप aquarium की light को या तो थोड़ा उसकी हाइट बढ़ा दें, करीब 1 फीट ऊपर करके लगा दें, जिससे कि उसकी हीटिंग ज़्यादा पानी में ना जाए, तो जिससे वजह से आपका टेम्परेचर ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। या दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बताई है कि आप कितना वाट का उसमें LED या बल्ब या जो भी कुछ आपने अपने aquarium में लगा रखा है तो वो कितना लगा लें। तो बेहतर ये रहेगा कि आप गर्मियों अगर अपनी aquarium की light का जलाना चाहते हैं तो आप जितना ज़्यादा कम हो सके उतना कम वाट का उसमें आप बल्ब लगाएं। जैसे मान लीजिए LED bulb आते हैं 3 वाट के आते हैं, वो बहुत सूटेबल रहेगा आपके aquarium के लिए। तो एक तरह से आपको अपनी aquarium में केवल लाइट ही तो प्रोवाइड करानी है, तो आप हल्की लाइट भी प्रोवाइड करा सकते हैं। तो उससे क्या बेनिफिट होगा, उससे ये बेनिफिट होगा कि आपके फिश को जो है एक तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं तो आप जैसे लाइट जला कर रखते हैं 12 घंटे, उसके बाद फिर बंद कर देंगे, गर्मियों में नहीं चलाएंगे, तो फिश जो है उससे भी स्ट्रेस में आ सकती है कि, और उसके बाद फिर दोबारा ओपन करेंगे तो उससे उसको दिक्कत होगी। तो इससे अच्छा है कि आप अपनी लाइट की क्वालिटी थोड़ा डाउन कर दें। मान लीजिए अगर अभी तक आप अपने aquarium में 15 वाट की लाइट लगा रखी है, या आपने LED light जो मार्केट में आती है वो लगा रखी है, वो काफ़ी तेज़ रोशनी करती है, जो मार्केट में रेडीमेड सोबो वगैरह की लाइटें आती हैं। तो आप एक नॉर्मल लाइट मार्केट से लेकर लगा लें कुछ दिन के लिए, जब तक गर्मी आए, तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए अभी मैंने अपने aquarium के अंदर जो है केवल 3 वाट की एक LED bulb लगा रखा है, जिससे मैं अपना काम चला रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, और फिश भी मेरी स्ट्रेस में नहीं है, और aquarium में एक अच्छी सी लुकिंग भी आती रहती है। तो अगर आप एकदम लाइट पूरी बंद कर देंगे तो उससे आपके फिशेस को दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए आप कम वाट की लाइट लेकर के मार्केट से अपने aquarium के अंदर लगा लें। और दूसरी बात, अगर आप उसी लाइट को लगाना चाहते हैं जो आपके aquarium में लगी हुई है, तो आप उसकी थोड़ी सी हाइट बढ़ा दें, यानी कि अपने aquarium से करीब उसको 1 फीट ऊंचा लगा लें। तो उससे क्या होगा कि आपके aquarium के अंदर उसकी हीटिंग ज़्यादा नहीं जाएगी, तो पानी का टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। बाकी जो लोग कहते हैं कि बंद कर देना, ऐसा करें, ऐसा कुछ ना करें, आप उसको जलाए रखें, तो बाकी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है लाइट से। अगर आप लगा हुआ भी रखेंगे तो मुश्किल से 1 डिग्री का फ़र्क आता है, इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं आता है, तो इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसलिए अगर आप गर्मी में अपनी aquarium की light जलाना चाहते हैं तो आप इस तरह से उनको जला सकते हैं।
या फिर आप जो समरसेबल लाइट यूज़ करते हैं जिनकी पानी के अंदर लगी रहती है, तो उनसे मैं कहना चाहूँगा उससे भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जो पानी के अंदर लाइट डाली जाती है वो ऑलरेडी उसका जो टेम्परेचर होता है वो बहुत कम रहता है, उसमें कोई टेम्परेचर नहीं होता, इसीलिए उसको समरसेबल लाइट कहा जाता है। वो पानी के अंदर डली हुई है तो जाहिर सी बात है अगर वो पानी को गर्म करेगी तो आपके फिश को नुकसान होगा, लेकिन वो ऐसा नहीं होता है। तो अगर आपकी समरसेबल लाइट है पानी के अंदर लगी हुई है तो आप उसको लगा कर रखें, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, वो पानी को बिल्कुल भी गर्म नहीं करेगी, है ना। तो आप ये चीज़ें कर सकते हैं। बाकी उसमें थोड़ा सा समरसेबल लाइट में प्रॉब्लम ये होता है कि कभी कभी उसमें स्पार्किंग हो जाती है तो फिश की डेथ होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज का टॉपिक मेरा ये अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। नया टॉपिक आपको किस चीज़ पे चाहिए मुझे ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ में, क्योंकि आपका लाइक और आपका कमेंट मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और इसीलिए मैं आपके लिए अच्छी अच्छी नई नई वीडियोज़ प्रोवाइड करता हूँ जो आपको बहुत सूटेबल रहेंगी। मैं ज़्यादातर उन बेसिक चीज़ों पर बात करता हूँ जो कि आंसर्स लोगों को नहीं मिल पाते हैं, जिनके ऊपर थोड़ी काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाते हैं। तो आप मुझे बताइए किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आपको, मैं उस टॉपिक पर आपको वीडियो कर देने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना यार, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा एंड गुड बाय दोस्तों।